नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ नेशन, आपके साथ मैं हूं लक्ष्य शर्मा। इक्कीस जून बुधवार को भारत बनाम पाकिस्तान मैच होता है। ये मैच भले ही क्रिकेट का ना हो, लेकिन रोमांच आपको क्रिकेट से भी ज्यादा देखने को मिला, क्योंकि सैफ कप में भिड़े थे भारत और पाकिस्तान। भारत ने पहले ही मैच में चार जीरो से रौंद कर पाकिस्तान को हरा दिया है और इसी के साथ अगले जो कहते हैं ना अगले मैच की तैयारी उन्होंने बता दी है कि इस कप के लिए भी कैसी उनकी तैयारी है, क्योंकि आप सभी को पता है कि कुछ दिन पहले ही उन्होंने इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीता था, छियालीस साल बाद लेबानन को हराया था। तो इसी के साथ हमें पता था कि पाकिस्तान की हार आ, हो सकती है, लेकिन इतनी बड़ी हार होगी ये किसी ने नहीं सोचा था। सुनील छेत्री ने किए तीन गोल यानी कि हैट्रिक मारी और इसी के साथ उदांता सिंह ने भी एक गोल किया। अब खिलाड़ी तो चमके, सुनील छेत्री भी चमके, लेकिन हाईलाइट कौन हुए? हाईलाइट हुए भारतीय फुटबॉल टीम के कोच स्टैमिक, जिन्हों को रेड कार्ड भी मिला। अब आप सभी को पता है जो भी विवाद हुआ इन वजह से पाकिस्तान के खिलाड़ी और भारतीय खिलाड़ी आपस में भिड़ भी गए। पाकिस्तान के खिलाड़ी और भारतीय कोच के बीच में भी थोड़ी सी वो कहते हैं ना कहा सुनी हो गई, गर्मा गर्मी हो गई। लेकिन आप सभी को पता है कि ये मसला क्या है। सबसे पहले मसला बताते हैं आपको। दरअसल साइडलाइन पर भारतीय राइट बैक प्रीतम कोटाल और अब्दुल्ला इकबाल एक दूसरे के आमने सामने थे। बॉल आउटसाइड में चली गई थी। साइडलाइन पे खड़े भारतीय कोच का मानना था कि थ्रो उनकी टीम को मिलना चाहिए था, जबकि रेफरी ने थ्रो इन पाकिस्तान को दिया। यह बात इग्नोर सिस्टमिक यानी कि जो भारतीय फुटबॉल टीम के कोच हैं उनको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं और उन्होंने थ्रो लेने से पहले पाकिस्तानी खिलाड़ी अब्दुल्ला इकबाल को रोक दिया। इगो इगोर ने जैसे ही गेंद पर हाथ मार दिया, इसके बाद दोनों टीमों के बीच में मामला काफ़ी गर्म हो गया। सभी खिलाड़ी और कोचिंग स्टाफ इस लड़ाई में शामिल हो गए। हालांकि रेफरी ने कोच स्टैमिक को रेड कार्ड दिखाया और उन्हें बाहर का रास्ता भी दिखाया। अब सवाल ये है कि क्या अब रेड कार्ड तो मिल गया स्टैमिक को, लेकिन क्या उनको ऊपर बैन लगेगा? कितने मैचों का बैन लगेगा? क्योंकि रेड कार्ड मिला तो देखिए मैच ये तो कंफर्म है कि नेपाल के खिलाफ तो मैच में नहीं उतरेंगे। तो रूल क्या कहते हैं, तो चलिए बात कर लेते हैं। दरअसल फुटबॉल कोच या खिलाड़ी को अगर रेड कार्ड मिलने के बाद कम से कम एक मैच का तो बैन लगना तय होता है। यह बैन बढ़ भी सकता है, यह निर्भर करता है कि खिलाड़ी या कोच ने मैच के दौरान कितनी बड़ी गलती करी है। इसी पर डिसाइड होता है कि गलती करने वाले को कितने मैच का बैन लगाया जाए। अभी यह बैन एक, दो या चार मैचों का भी हो सकता है। हालांकि अभी तक ये बात सामने नहीं आई है कि स्टैमिक पर कितने मैच का बैन लगेगा, लेकिन कम से कम ये तो तय है कि एक मैच का बैन लगेगा और वो नेपाल के खिलाफ होने वाले मैच में नहीं खेलेंगे। और इसी के साथ नेपाल में का के खिलाफ ये मुकाबला खेला जाएगा। चौबीस जून शनिवार को बेंगलोर में ही खेला मैच जाएगा। और जब स्टैमिक बाहर हो गए थे तो टीम के असिस्टेंट जो कोच है महेश गवली, उन्होंने इस मैच में भी आ, वो कहते हैं ना कि आगे आए थे, वो साइडलाइन से टीम इंडिया को गाइड कर रहे थे।
नेपाल के खिलाफ भी वही भूमिका में नजर आएंगे। तो ये था पूरा मामला। Stimac आप सभी को पता है, देखिए इंटेंशन तो अच्छी हो सकती है लेकिन फुटबॉल के मैदान पर ये हरकत बिल्कुल सही नहीं है। रेफरी है वो जज करने के लिए, और जब आप मैनेजमेंट के फैसलों को गलत मानते हुए इस तरीके की हरकत करते हैं तो शायद हो सकता है वो जज्बाती हो गए हों, वो उनका भारतीय फुटबॉल को लेकर प्यार इतना बढ़ गया हो कि उन्होंने ये हरकत की, लेकिन फिर भी गलत है और इसका खामियाजा फुटबॉल टीम, भारतीय फुटबॉल टीम को भी भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि अगर वो बैन हुए हैं तो नुकसान भारतीय फुटबॉल टीम को भी होगा। तो Stimac की इस हरकत के बारे में आप क्या कहेंगे? आपको क्या लगता है सही किया उन्होंने, आपको लगता है गलत किया? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आपने अब तक न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।